Hey guys, welcome back to my channel. आज मैंने चटनी की रेसिपी शेयर की है जो कि imli ki chatni बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत सारे चाट में यूज़ होता है। तो यहाँ पर शुरुआत करते हैं हमारी रेसिपी की। यहाँ पर मैंने ड्राई डेट्स लिए है, सीड्स हटा लिए, उसका ऊपर का टिप हटा लिया, जो फ्लावर होता है वो। अब इसमें डालना है गुड़, आधा कटोरी के करीब गुड़ डाल रही हूँ मैं। साथ ही इसमें डालेंगे इमली। तो यहाँ पर इमली ना मैंने थोड़ा सा गर्म पानी में रख लिया था ताकि जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। सीडलेस इमली है, बस इसे अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेना है। तो इसे फ़ाइन ग्राइंड कर लेंगे जिससे कि हम हमारी इमली मतलब जो चटनी है ना वो अच्छे से छान पाए। ये छन्नी की मदद से इसे छान लेंगे। तो ये जो रेसिपी है आप समोसा वगैरह जो है उसके साथ में तो यूज़ कर ही सकते हो, साथ में हेल्दी वाले चाट जैसे बना सकते हो आप, मखाना वाला या स्प्राउट्स वाला, कॉर्न वाला, इस तरह के भी इसमें बनाकर आप इसका यूज़ कर सकते हो। अगर आपको उस तरह की कुछ रेसिपीज़ चाहिए तो प्लीज़ do comment. तो यहाँ पर जो भी मोटा निकला हुआ है हम वापस से मिक्सी के पॉट में डालेंगे और इसे फिर पानी की मदद से पीस लेंगे। तो बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि फिर जैसे बॉईल करने में ज़्यादा टाइम लगेगा, इसलिए मैंने बहुत थोड़ा सा ही पानी डाला है और इसे अच्छी तरह से पीस लेना है वापस से। और सेम वे इसी तरह से हम छान लेंगे छन्नी की मदद से। तो एकदम फटाफट बनकर रेडी होती है ये Storable इमली वाली चटनी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप आराम से इसे दो महीने के लिए भी फ्रिज में स्टोर कर सकते हो। तो इस तरह से मैंने सारा छान लिया है यहाँ पर, और जो बाल वगैरह निकल रहे हैं जैसे इमली वाले वो हम सारा हटा लेंगे। आप चाहे तो इसे वापस से ग्राइंड कर सकते हो या फिर इस तरह से इसे बॉईल करने के लिए रख लेना। देखिए इतना थिकनेस काफ़ी होगा। अगर आपको लग रहा है कि पानी की रिक्वायरमेंट है तो प्लीज़ ऐड अप। यहाँ पर हम इसे बॉईल करने के लिए रखेंगे। अब इसके अंदर डालेंगे सूखे मसाले, जिसमें मैंने डाला है भुना हुआ जीरा पाउडर, साथ ही लाल मिर्च। तो यहाँ पर नमक मैं दोनों भी डाल रही हूँ, जैसे कि काला नमक और सादा नमक। इसे बॉईल कर लेंगे पाँच दस मिनट के लिए और एकदम मस्त ये चटनी बनकर रेडी होती है। आप देखना इसका कलर किस तरह से आएगा जब बॉईल करोगे। तो इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से बॉईल करेंगे पाँच दस मिनट के लिए। आप ये वाली चटनी एक बार पफ राइस के साथ में थोड़ा सा प्याज और धनिया पत्ता कट करके भी बनाओगे ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारी भेल बनकर रेडी हो जाएगी। तो ये एकदम अच्छे से ठंडा हुआ है, आप देख सकते हो थिकनेस किस तरह से रखा है मैंने चटनी का। अब इसे ट्रांसफ़र करेंगे हम किसी भी कांच की बॉटल में जिसमें हम स्टोर करने वाले हैं वो। तो मेक श्योर कि चटनी एकदम अच्छे से ठंडी हो बिफोर स्टोरिंग। और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब। और मैंने ऑलरेडी बहुत सारे रेसिपी शेयर की हुई है, do check it out. I am sure आपको बहुत ही ज़्यादा वो पसंद आएंगे। Thank you so much for watching.